हेलो दोस्तों, welcome to Shubham reviews. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बेस्ट टावर कूलर्स के बारे में। एयर कूलर्स में ना आपको कैटेगरी में जैसे आपको मिलेगा desert cooler, window cooler, personal cooler and एक आता है आपका टावर कूलर। तो इस वीडियो में मैं आपको अच्छे से बताऊंगा टावर कूलर्स के बारे में। ये जो टावर कूलर रहते हैं ना, यूजली भाई पतले शेप में एंड थोड़े लंबे साइज में रहते हैं। यहाँ पे आपका स्पेस को बहुत ज़्यादा सेव करता है। तो अगर आप लोग को मतलब एक कूलर लेना है जहाँ पे आपको थोड़ा स्पेस की प्रॉब्लम हो रही है ना, तो टावर कूलर आप अपने लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश भी रहता है ये। आपके घर में ना अगर आप रूम डेकोर को अच्छे से डेकोरेट करके रखते हैं तो भाई ये टावर कूलर ना और भी अच्छा एस्थेटिक लुक आपके रूम में देगा, मतलब एकदम भी आपका रूम का लुक कोई बिगाड़ेगा नहीं है। तो इस वीडियो में मैं ना आपको best 5 tower coolers in India आपको बताऊंगा। ये जो लिस्ट ना, ये स्पेसिफिकेशन देख के मैंने बनाया है, कस्टमर रिव्यूज़ देखे हैं, कस्टमर कंप्लेंट्स देखे हैं, वारंटी आपको कैसी मिल रही है, मतलब स्टर्डी रहेगा या नहीं, आपका जो कूलर आप ले रहे हैं कितना लंबा चलता है, ये सब देख के मैंने इसको क्रिएट किया है लिस्ट को। तो यहाँ पे अगर आप लोग को इनमें से कोई सा भी टावर कूलर अपने लिए लेना है ना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ जाके आप उसको डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। एंड इस वीडियो में जो मैंने आपको प्राइजेस बताए ना टावर कूलर के, ये जो प्राइजेस रहते हैं ना, ऑनलाइन प्राइजेस चेंज होते रहता है। तो अगर आप लोग को रिसेंट प्राइस भी देखना है ना, लिंक में जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। अपने लिस्ट में ना 5th number पे आता है Crompton Optimus Neo. ये जो क्रॉम्पटन की तरफ से टावर कूलर है ना, इसमें आपको 35 लीटर्स की टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी। ये आपका 160 स्क्वायर फीट के रूम के साइज के हिसाब से बेस्ट रहेगा। यहाँ पे इसमें आपको ऑटोफिल फीचर भी देखने को मिलेगा एंड 35 लीटर जो टैंक कैपेसिटी है ना, अच्छी खासी है। 1350 मीटर क्यूब पर आवर की इसमें आपको एयर डिलीवरी देखने को मिलेगी। High density honeycomb pad भी इसमें दिया गया है। एवरलास्ट पंप है, 4 वे एयर डिफ्लेक्शन के साथ आता है। साथ साथ इसमें कोलैप्सिबल लोअर्स भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पे ना जो कोलैप्सिबल लोअर्स है ना, बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। इंसेक्ट्स हो गया, मॉस्किटोज हो गया, मतलब डस्ट ये सब अंदर नहीं भेजेगा अगर आप उसको बंद करके रखे रहेंगे। हनीकॉम्ब पैड भाई बेस्ट वाला पैड रहता है कोई भी कूलर में आप सेलेक्ट कर रहे हैं तो। यहाँ पे पावर इसमें आपको 130 वाट का पावर कंज्यूम करेगा, इन्वर्टर कंपैटिबल भी ये रहेगा। ये जो कूलर है ना, इसमें आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसे 27 लीटर हो गया, 35 लीटर का हो गया, 35i हो गया जो स्मार्ट टेक्नोलॉजी के साथ आता है। एंड इसमें आपको एक 52 लीटर की भी देखने को मिलेगी। ये जो क्रॉम्पटन का 35 लीटर का टैंक कैपेसिटी वाला टावर कूलर है, प्राइस इसकी आज की जो प्राइस है ना 7380 रुपीज़ देखने को मिलेगा। लिस्ट में 4th number पे आता है क्रोमा के तरफ से टावर कूलर। ये जो क्रोमा के तरफ से टावर कूलर है, 29 लीटर की टैंक कैपेसिटी है इसमें। इसमें ना इसका जो एयर थ्रो रहेगा अप टू 28 फीट तक देखने को मिलेगा। हनीकॉम्ब कूलिंग पैड जिसमें दिए गए हैं, ये हनीकॉम्ब कूलिंग पैड ना सिर्फ कूल नहीं करता, यहाँ पे ना आपका जो रूम में अगर मान लो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो उसको भी रोक के रखता है, जिससे आपको अच्छा खासा क्लीन एयर देखने को मिलेगा। 3 स्पीड्स का ऑप्शन इसमें दिया गया है, 4 वे डिफ्लेक्शन के साथ आता है।
आइस चेम्बर भी है, कास्टर व्हील है, इसमें आपको थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा, साथ साथ mosquito and dust filter net भी देखने को मिलेगा। एंड इसमें भी आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जिसमें आपका 29 लीटर का है एक एंड एक 47 लीटर का है। इसमें ना खास बात यह है ना, इन दोनों के प्राइसेस जो है ना ऑलमोस्ट सेम है, तो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो लिस्ट में मैंने बताया है इसमें आपको 2 ईयर की वारंटी मिलेगी। ये जो प्राइस है आज का अराउंड 7490 रुपीज़ देखने को मिलेगा। लिस्ट में थर्ड नंबर पे आता है सिम्फनी की तरफ से डाइट 3D 55i+। Symphony के तरफ से जो टावर कूलर रहते हैं ना वो आपको मतलब मार्केट में बेस्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये जो सिम्फनी के तरफ से टावर कूलर है ये आपका 16 मीटर स्क्वायर तक कूल कर सकता है। इसमें आपको 55 लीटर टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगा। 3 साइड हनी कोम पैड्स भी इसमें देखने को मिलेंगे। यहाँ पे हनी कोम पैड के बारे में आपको और कुछ बताऊँ, जैसे हनीकॉम्ब पैड जो रहते हैं ना वाटर रिटेंशन करते हैं, मतलब जो वाटर फ्लो होगा ना ऊपर से नीचे गिर रहा है, हनीकॉम्ब पैड में ना वो बहुत ही ज़्यादा स्लोली ड्रॉप होता है, जिससे ना आपको कूल एयर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये जो सिम्फनी का कूलर है इसमें कास्टर व्हील्स भी देखने को मिलेंगे, एम्प्टी टैंक अलार्म भी है, मैग्नेटिक रिमोट के साथ आता है, ऑटोमेटिक पॉपअप टच स्क्रीन भी इसमें देखने को मिलेंगे। SMPS whisper quiet performance के साथ ये रहेगा। इसमें ना आपको अच्छे खासे फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे मैग्नेटिक रिमोट हो गया, पॉपअप टच स्क्रीन वाला भी इसमें आपको कंट्रोल देखने को मिलता है। एंड इसमें आपको वारंटी 1 ईयर की देखने को मिलेगी। प्राइस अराउंड आज का जो है ना 10,229 रुपीज़ देखने को मिलेगा। लिस्ट में सेकंड नंबर पे भी सिम्फनी की तरफ से ही टावर कूलर है, ये है Symphony Diet 12T। Coverage area इसका आपको 12 स्क्वायर मीटर के देखने को मिलेगा। हनीकॉम्ब पैड्स इसमें भी आपको देखने को मिलेंगे, साथ साथ जो टैंक की कैपेसिटी है ना इसमें आपको 12 लीटर की मिलेगी। ड्यूरा पंप के साथ आता है, साथ साथ कूल फ्लो डिस्पेंसर भी है, SMPS technology भी इसमें देखने को मिलेगा। ड्यूरा पंप ना बहुत ज़्यादा फास्ट काम करता है, जो वाटर का सप्लाई रहेगा ऊपर तरफ बहुत ही ज़्यादा फास्ट करेगा। एंड कूल फ्लो डिस्पेंसर ना इवनली डिस्ट्रीब्यूट करेगा तीनों हनीकॉम्ब पैड्स में। Caster wheels, low power consumption and IPO technology भी इसमें है। IPO technology usually क्या करता है ना, डर्ट एंड जर्म्स जो भी एयर में रहते हैं ना उसको रोक के रखता है एंड आपको क्लीन एयर प्रोवाइड करता है। ये सिम्फनी के कूलर में आपको 1 ईयर की वारंटी मिलेगी। आज का जो प्राइस है अराउंड 5399 रुपीज़ मिलेगा। लिस्ट में सबसे पहले आता है आईबेल के तरफ से डीलक्स टावर कूलर। ये जो आईबेल के तरफ से टावर कूलर है इसकी जो बॉडी रहेगी ना वो sleek and stylish with glossy finish रहेगा, जो कि रस्ट प्रूफ रहेगा। 2250 मीटर स्क्वायर पर आवर की इसमें आपको एयर डिलीवरी मिलेगी, जो कि 20 फीट तक थ्रो कर सकता है एयर को। 3 स्पीड कंट्रोल के साथ आता है, जिसमें आपको स्विंग मोड भी है। ऑलमोस्ट जो स्विंग मोड रहेगा ना 90 डिग्री तक टर्न हो सकता है। लो पावर कंजप्शन के साथ आएगा, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ 140 वाट ये कंज्यूम करेगा। स्टर्डी डिज़ाइन है, जिसमें आपका एलिगेंट डिज़ाइन रहेगा। रूम में अगर रख रहे हैं ना बहुत ही अच्छा खासा ये आपका रूम को डेकोर करेगा। ये जो आईबेल की तरफ से टावर कूलर है ना इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे ना मैंने आपको जो बेस्ट 5 लिस्ट बताया है ना, ये मेरे रिकमेंडेशन आपके लिए रहेंगे टावर कूलर के। आपको टावर कूलर क्यों लेना चाहिए? टावर कूलर ना एक तो मैंने बताया स्पेस सेविंग रहेगा, वो आपका अच्छा खासा लुक भी प्रोवाइड करेगा आपके रूम में, साथ साथ बहुत ही ज़्यादा कम नॉइस के साथ ये काम करता है। एंड इसकी जो वर्किंग रहती है ना यूजली बाकी सब कूलर के कंपैरिजन में थोड़ी फास्ट रहती है। तो दोस्तों ये था मेरा वीडियो tower cooler के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है ना, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। एंड अगर आपने इस वीडियो के थ्रू कोई भी टावर कूलर सेलेक्ट किया अपने लिए तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा आपने सेलेक्ट किया है। साथ साथ अगर चैनल में नए हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा एंड बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आगे नया कोई भी वीडियो लाऊं आप उसको मिस ना करो। See you in the next video.